राधे राधे मेरी यूट्यूब फैमिली। तो चलिए आज हम एक ऐसे लड्डू बनाने जा रहे हैं जो कि स्वादिष्ट होने के साथ साथ हेल्दी भी है, बट इन लड्डों को हम बिना गैस जलाए बनाएँगे। बस दो से तीन मिनट में ये लड्डू बनके तैयार हो जाएँगे और सभी को खाने में बहुत ज़्यादा पसंद भी आएँगे। तो यहाँ पर ही मैंने एक मिक्सी का जार ले लिया है। इसमें डाले हैं पचास ग्राम बादाम, पचास ग्राम के जितने काजू, पचास ग्राम के जितने मैंने यहाँ पे डाल दी है चिरौंजी और उसके बाद एक टेबल स्पून के जितना मैंने सफ़ेद वाले तिल डाल दिए हैं और मिक्सी के जार का ढक्कन लगा लेते हैं और इनको ज़रा अच्छा सा पीस के तैयार कर लेंगे। जितने मैंने यहाँ पर ड्राई नट्स वगैरह का इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो ज़्यादा भी ले सकते हैं, जैसे कि अखरोट वगैरह होता है, अपनी पसंद के कोई भी ड्राई नट्स यहाँ पे आप डाल सकते हैं और कोई से भी इसमें स्किप कर सकते हैं। तो इसको हमें थोड़ा सा चला लेना है, मतलब एक इसका पाउडर सा बन जाएगा दरदरा सा। थोड़ी सी देर के बाद ही जब आप देखोगे तो देखिए यहाँ पर इसका एक दरदरा सा पाउडर बन के तैयार हो चुका है। कुछ इस तरीके का पाउडर ये बना है, देखिए। तो काफ़ी हद तक जो है ये पिस चुके हैं, लेकिन अभी भी इसका काम ख़त्म नहीं हुआ है। अभी हम इसमें एक ख़ास चीज़ मिलाने के लिए जा रहे हैं जो कि सभी को बहुत ज़्यादा पसंद होती है। तो मैं यहाँ पर डाल रही हूँ करीब 200 से 250 ग्राम के जितना गुड़, जिसको मैंने चाकू से छोटा-छोटा सा कट कर लिया था। तो कट करने से क्या होता है, गुड़ थोड़ा सा आसानी से पिस जाता है और मिक्सी में अटकता भी नहीं है। फिर हमें क्या करना है, इसको भी अच्छे से पीस लेना है ताकि जो गुड़ है हमारे इस ड्राई नट्स पाउडर में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो देखिए मैंने इसको अच्छे से पीस लिया है 40 से 50 सेकंड के लिए और अब इसका टेक्सचर कुछ इस तरीके से हो रहा है। अगर आप इसको बाइंड करके देख रहे हो तो बहुत ही आसानी से बाइंड भी हो रहा है। तो इतना हमें इसको पीस के तैयार कर लेना है। तो दोस्तों ये लड्डू खाने में इतने ज़्यादा टेस्टी लगते हैं कि क्या बताऊँ मैं आपको। ना तो हमें यहाँ पे गैस चलानी पड़ी है, ना हमने यहाँ पे घी वगैरह का यूज़ किया है, ना हमने बेसन वगैरह का यूज़ किया, किसी भी चीज़ का यूज़ नहीं करने वाले हैं। तो चलिए क्या करते हैं, इस सारे मिश्रण को एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो मैं तो इनको क्वांटिटी में कुछ कम ही बना रही हूँ क्योंकि मेरा काम है कुकिंग का और डेली डेली मेरे घर में इस तरीके की वीडियोस या इस तरीके की रेसिपीज़ बनती ही रहती है, तो इसी वजह से मैं थोड़े कम बना रही हूँ। आप चाहे तो यहाँ पर क्वांटिटी इनकी बढ़ा भी सकते हैं और ये लड्डू जल्दी से ख़राब भी नहीं होते हैं। आप इनको एक बार बनाइए और महीनों के लिए आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। तो आप देख रहे हैं कि इनको बनाने में मुझे कोई भी दिक्कत नहीं आ रही है और ये लड्डू बहुत ही आसानी से बाइंड भी होते जा रहे हैं। तो देखिए देखने में ही इतने ज़्यादा सुपर टेस्टी लग रहे हैं। अगर आपके घर में कोई मीठा खाने का शौकीन है और आप चाहते हो कि कुछ मीठा कम खाए तो इस तरीके से आप मीठे लड्डू बना के रख लीजिए। इससे लड्डू हेल्दी हो जाएँगे और खाने में टेस्टी भी लगेंगे।